ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति आज 25 अगस 2024 बाबा के महा वाक्य सत्यवादी बनो और समय प्रमाड रहम दिल बन बेहद की व्रती, द्रश्टी और क्रती बनाने के द्रण संकल्प का दीप जलाओ आज प्यार के सागर बाब दादा अपने अती प्यारे सिकी लधे मीठे मीठे बच्चों से मिलन मनाने आये हैं आप सब भी मिलन मनाने आये हैं न भाग भाग कर आये हैं तो बाब दादा भी बच्चों से मिलने के लिए भाग भाग के आये हैं आप सभी तो इस लोग से आये हो और बाब दादा पर लोग और सूच्म लोग से आये हैं तो सबसे दूर से कौन आया है? कौन दूर देशी है? डबल फॉरेनर्स दूर देशी है? नहीं, सबसे दूर से दूर दूर देशी तो बाब ही है बाप दादा को इस बारी डबल विदेशी व भारतवासी बच्चों की एक बात पर बहुत नाज है कौन सी बात पर नाज है? बोलो विशेस डबल विदेशी बच्चों की हिम्मत देख बाप दादा को नाज है कि कैसी भी परिष्थिती में बाप से मिलने के लिए पहुँची गए है ड्रामा ने खेल भी दिखाया लेकिन बाप और बच्चों के मिलन को ड्रामा भी रोक नहीं सका तो ऐसे हिम्मत वाले बच्चों पर बाप दादा विशेस वर्दानों की वर्सा कर रहे हैं आज इस घड़ी जो भी बच्चा जो भी वर्दान चाहे वह वर्दान मिलेगा सहज मिलेगा लेकिन इस वर्दान को रोज अमरत वेले और कर्मयोगी इस्तिती में बार बार दिल से याद करना दिल शिकस्त नहीं होना वर्दान प्राप्त है सिर्फ जैसे इस थूल नैनों के बीच में निरंतर बिंदी चमकती है न ऐसे सदा नैनों में बाप बिंदी को समा कर रखना रख सकते हो या मुश्किल है सहज है तो जैसे इस थूल बिंदी निरंतर है ऐसे नैनों में निरंतर बाप बिंदी भी समाया हुआ हो समा लिया, फिट हो गया, निकल तो नहीं जाएगा अगर नैनों में निरंतर बाप बिंदी समाया हुआ है तो और किसी तरफ भी नैन अकरशित नहीं होंगे मेहनत से छूट जाएंगे, और तरफ नजर जाएगी ही नहीं बिल्कुल सेफ हो जाएंगे कुछ भी हो जाए लेकिन नैनों में सदा बिंदी बाप समाया हुआ हो सदा नैनों में समाया हुआ होगा तो दिल में भी वही समाया हुआ होगा तो दिल में और नैनों में समाने की विधी है बाप दादा साहिब को राजी करना तो साहिब राजी है आप समझते हो बाप दादा साहिब आपके उपर राजी है कितने परसेंट राजी है कोई ने कहा 99 कोई ने कहा 75 परसेंट आफरीन है बाप दादा को राजी करना बहुत सहज है बाप दादा को राजी करने का सहज साधन है सच्ची दिल सच्ची दिल पर साहिब राजी है हर कर्म में सत्यवादी, सत्यता, महानता है जो सच्ची दिल वाला है वह सदा संकल्प, वाणी और कर्म में संबंद संपर्क में राज युक्त होगा अर्थात राज को समझ करने वाले, चलने वाले और हम कहां तक राजियुक्त हैं उसको परखने की निशानी है अगर राज जानता है तो वे कभी भी अपने स्वाइस्थिती से नाराज नहीं होगा अर्थाद दिल शिकस्त नहीं होगा और संकल्प में भी व्रत्ती से भी इसमर्ती से भी द्रश्टी से भी किसी को नाराज न तो बाप को राजी करने की विदी है राज्युक्त चलना और राज्युक्त अर्थात ना अपने अंदर नाराजगी आये न औरों को नाराज करे। सदा समय अनुसार अपने मन बुद्धी को स्वपन तक भी सदा शुब और शुद रखो। कई बच्चे रूरिहान में कहते हैं बाप दादा तो शक्तियां देते हैं लेकिन समय पर शक्ति यूज नहीं होती। बाप दादा विशेस सब बच्चों के साथी होने के सम्मंद से विशेस ऐसे समय पर एक्स्ट्रा मदद देते हैं। क्यों? बाप जिम्मिवार है बच्चों को संपन बनाए साथ ले जाने के लिए तो बाप अपनी जिम्मिवारी विशेस ऐसे समय पर निभाते हैं लेकिन कभी-कभी बच्चों के मन की कैचिंग पावर का स्विच ओफ होता है तो बाप क्या करे? बाप तो फिर भी स्विच ओन करने की, खोलने की कोशिश करते हैं लेकिन टाइम लग जाता है इसलिए जब फिर स्विच ओन हो जाता है तो कहते हैं करना तो नहीं चाहिए था लेकिन हो गया तो सदा अपने मन की कैचिंग पावर जिसको आप कहते हैं टचिंग उस टचिंग वा कैचिंग पावर का स्विच ओन रखो माया कोशिश करती है ओफ करने की, सैकेंड में ओफ करके चली जाती है इसलिए जैसा समय नाजुक होता जाएगा अभी होना है और डरते तो नहीं है ना, बाब दादा ने पहले भी कहा कि आप सबने वर्स क्यों मनाया है कौन सा वर्स मनाया है, संसकार से संसार परिवर्तन का पक्का है ना, मनाया है ना, या भूल गए होi मना रहे हैं तो जब बच्चों ने संसार परिवरतन का पक्का संकल्प लिया है तो प्रकर्थी बाप से पूछती है कि मैं तैयारी करती हूँ सफाई करने की लेकिन सफाई करने वाले जो निमित है वो करते-करते सोच में पढ़ जाते है दुविधा में पढ़ जाते हैं, करें या नहीं करें जल्दी करें, धीरे से करें, तो मैं क्या करूँ प्रकुर्टी पूछती है, तो बाब दादा प्रकुर्टी को क्या जवाब दे डबल विदेशी बोलो थोड़ा इंतजार करे, यह तो ठीक जवाब नहीं अगर डबल विदेशी इंतजार करेंगे तो फिर प्लेन नहीं मिलेंगे अभी तो प्लेन मिल गए है ना सोते सोते आये हो ना प्लेन में आराम से आ गए हो ना सारी सभा मैं से किसी को भी आने में मुश्किल हुई हाथ उठाओ एक ने कहा कि हमारा प्लेन एक बार वापस चला गया टाइम पर पहुंच तो गई ये हिम्मत की बात है जो थोड़ा डरे तो बैठ गए आप लोगों ने द्रण संकल्प किया जाना ही है तो पहुंच गए सिर्फ एक का प्लेन लोटा बस ना उसकी कोई बात नहीं फिर अच्छा मिलेगा अभी आगे तो प्रकर्ती को सफाई करने वालों को सोच में नहीं डालो क्योंकि स्थापना वाले अभी भी कभी कभी सोच में पड़ जाते हैं क्या करें ऐसे करें नहीं करें ठीक होगा या नहीं ठीक होगा एकदम स्पष्ट हो हां या ना या राइट है या रोंग है क्लियर हो तो प्रकरती आपके वर्स मनाने के कारण तैयारी तो करे अभी भी करा रही है लेकिन इस थापना के निमित बनी हुई आत्माओं को अभी किसी भी बातों में चाहे स्वप्रती चाहे औरों के प्रती सोचने में समय नहीं लगाना चाहिए सैकंड में क्लियर टचिंग हो बिंदी लगाने में कितना टाइम लगता है सेकंड तो जब प्रैक्टिकल लाइफ में बिंदी लगाते हो तो सेकंड लगता है कोई भी बात में बिंदी लगाने में या बिंदू रूप स्थिती में स्थित होने में सेकंड लगता है मानो कोई बात आपके सामने आ गई उसको बिंदी लगाने में सेकंड लगता है लगता है शक्तियों में शक्ति हैं पांडव सच बोलते हैं नहीं दोनों सच्चे हैं क्योंकि उन्हों की बिंदी अभी लगती होगी आपकी अभी नहीं लगती होगी इसलिए फर्क हो गया बाकी तो सब सच्चे हैं सच्चे दिलवाले हैं अच्छा हॉल तो फुल है नीचे पांदव भवन में भी बैठे हैं, नीचे तो बैठे हैं लेकिन बाबदादा के सामने हैं, जो देश-विदेश में इसी याद में बैठे हैं, बाबदादा मधुबन में आ गए, अपने अपने दूर देशी दृष्टी दुरबीनी से देख रहे हैं, तो वे भी अभी बाब बाब दादा के सामने आरहे हैं कि कैसे दूर बैठे भी मन से मदवन में हैं। आपके साकार वतन के यह साधन तो नीचे उपर हो सकते हैं। लेकिन यह अध्यात्मिक दूर दुर दृष्टी, दूरा देशी दृष्टी कभी खराब नहीं हो सकती। तो बाब दादा के सामने सभी चारों और के सेवा केंदर के बच्चे दिखाई दे रहे हैं। अच्छा, दिवाली मनाली, संगम युग है ही मनाने का युग, चाहे अंतर मुखी हो, अतींद्रिय सुक्की मौज मनाओ। चाहे सेवा में महादानी बन आत्माओं के प्रती महादान देते हुए मनाओ, चाहे आपस में रूह रिहान करो, डांस करो, संबंद संपर्क से एक दोकी विशेष्ता को देखो, विशेष्ता की खुश्बू लो, सदा मनाना ही मनाना है। गवाने का समय समाप्त हो गया, गवाने का युग तो नहीं है न? अभी मनाने का और कमाने का युग है, जमा करने का युग है, तो बाबतादा सदा हर बच्चे को यही देखता रहता, तो मना रहे हैं किसी भी रूप में मनाना ही है, क्योंकि संगम पर ही गवाना और मनाना दोनों का knowledge है इसलिए गवान के फिर मनाना उसका महत वो होता है अभी गवाने को बिंदी लगाओ Stop गवाना नहीं है एक संकल भी गवाना नहीं है कमाने के समय पर गवाएंगे तो कमाएंगे कब फिर तो समय मिलना नहीं है चेक करो जो भी खजाने है ग्यान का खजाना प्रतियक्ष जीवन में आए ग्यान सुनाना और सुनना ये फर्स्ट स्टेज है लेकिन ग्यान अर्थात knowledge knowledge को क्या कहते हो knowledge light है, might है कहते हो न तो ग्यान वा knowledge का आर्थ है इस संकर्प में, बोल में, कर्म में light और might है तब कहेंगे knowledgeful कुमारियां knowledgeful बनने वाली है न सिर्फ course कराने वाली नहीं बनना भाषड करने वाली नहीं बनना साथ साथ knowledge की light, might, संकल, बोल और कर्म में हो कुमारियों से तो बाब दादा का विशेश प्यार है क्यों अपने जीवन का फैंसला कर लिया, कर लिया है या करना है अच्छी तरह से सोच लिया या वहां जाके सोचेंगी पक्का सोच लिया तो मुबारक हो देखो इतने हैंड्स तैयार मिलेंगे आपको जो कुमारियां ट्रेनिंग कर रही हैं वहात उठाओ कितनी संख्या है असी जो अभी सेवा में नहीं लगी हुई है सेंटर नहीं संभालती हैं वहात उठाओ गिंती करो आधे हैं अच्छा इतने हैंड्स तो मिलेंगे न राइट हैंड्स या लेफ्ट हैंड्स राइट हैंड्स बनेंगे न अच्छा है कुमारियां है न तो बाब दादा कुमारियों को सेंटर का घर भी देता और वर तो मिला ही है हमेशा घर और वर दो चाहिए कुमारियों को वर्तो मिल गया अभी घर भी मिलेगा सेंटर मिलेगा कुमारियों को भी मिलता है कुमार समझते हम पीछे क्यों पीछे नहीं आगे हो कुमारों के बिना भी सेवा कहां चलती है कोई भी सेंटर पर देखो अगर hard worker कुमार नहीं हो तो बहने कुछ नहीं कर सकती दोनों ही जरूरी हैं इसलिए पांडवों का भी नाम है तो शक्तियों का भी नाम है दोनों का नाम है अच्छा वर्तमान समय आप हर एक को आत्माओं प्रती रहम दिल और दाता बन कुछ न कुछ देना ही है चाहे मंसा सेवा द्वारा दो चाहे शुब भावना से दो स्रेश्ट सकाश देने की व्रती से दो चाहे अध्यात्मिक शक्ती संपन बोल से दो चाहे अपने सिनेह संपन संबंद संपर्क से दो लेकिन कोई भी आत्माओं वंचित नहीं रहे दाता बनो, रहम दिल बनो चिल्ला रहे हैं बाप के आगे अपनी अपनी भाशा में चिल्ला रहे हैं शांती दो, सनेह दो, दिल का प्यार दो सुख की किरणें दिखाओ तो बाप कैसे देंगे? आप बच्चों द्वारा ही देंगे न बाप के आप सभी राइट हैंड हो कोई को कुछ भी देना होता है तो हैंड द्वारा देते हैं न तो आप सभी बाप के राइट हैंड हो न पांडव राइट हैंड हो आप राइट हैंड का यादकार है पता है कौन सा यादकार है? विराट रूप का चित्र दिखा है तो उसमें कितने हाथ दिखाते हैं तो आप राइट हैंड का चित्र है न कुमारियां उसमें आप लोगों का चित्र है न तो अभी बाप राइट हैंड द्वारा आत्माओं को सुक शान्ती की अंचली तो दिलाएगा न बिचारों को अंचली भी नहीं देंगे तो कितने तड़फेंगे अभी सभी हद की बातों से उंचे हो जाओ हद की बातों में हद के संसकारों में समय नहीं गवाओ बाप दादा आज भी सभी बच्चों को चाहे यहां बैठे हैं चाहे सेंटर्स पर बैठे हैं चाहे देश में हैं, चाहे विदेश में हैं, लेकिन रहम दिल भावना से इशारा दे रहे हैं बाब दादा हर बच्चे की हद की बातें, हद के सुभाब संसकार, नटकट वा चतुराई के संसकार, अलबेले पन के संसकार बहुत समय से देख रहे हैं कई बच्चे समझते हैं सब चल रहा है कौन देखता है कौन जानता है लेकिन अभी तक बाब दादा रहम दिल है इसलिए देखते हुए भी सुनते हुए भी रहम कर रहा है लेकिन बाब दादा पूछते हैं आखिर भी रहम दिल कब तक कब तक क्या और टाइम चाहिए बाब स समय भी पूछता है आखिर कब तक प्रकर्टी भी पूछती है जवाब दो आप जवाब दो अभी तो सिर्फ बाप का रूप चल रहा है शिक्षक और सत्गुरू तो है ही लेकिन बाप का रूप चल रहा है छमा के सागर का पाट चल रहा है लेकिन धर्मराज का पाट चला तो क्या करेंगे बाब दादा यही चाहते हैं कि धर्मराज के पार्ट में भी वहा बच्चे वहा का आवाज कानों में गुजे फिर बाब को उलहना नहीं देना बाबा आपने सुनाया नहीं हम तैयार हो जाते थे ना इसलिए अभी हद की छोटी छोटी बातों में स्वभाव में संसकारों में समय नहीं गवाओ चल रहे हैं चलता है नहीं जमा होता जाता है दुगना तेगुना सोगुना जमा होता जाता है चलता है नहीं इसलिए इस तरण संकल्प का दिल में दीप जगाओ हद से बेहद में व्रती, द्रश्टी, क्रती बनानी ही है इसलिए बाप दादा कहते हैं बनानी पड़ेगी आज ये कह रहे हैं बनानी पड़ेगी फिर क्या कहेंगे Too late समय को देखो, सेवा को देखो सेवा बढ़ रही है, समय आगे दोड़ रहा है लेकिन स्वैम हद में है या बेहद में है हद की बातों के पीछे आप नहीं दोड़ो तो बेहद की व्रती, स्वामान की इस्तिती आपके पीछे दोड़ेगी बाप दादा इस वर्स में जो इस समय तक किया उसमें संतुष्ट है आफरीन भी देते हैं लेकिन अभी सेवा में अनुभूती कराना शमा के उपर परवाने बनाना चाहे सहयोगी बनाओ, चाहे साथी बनाओ, कुछ बने अनुभूती की खान खोलो अच्छा है, यहां तक ठीक है लेकिन सिर्फ चक्कर लगाने वाले परवाने नहीं बने पक्के परवाने बनेंगे अनुभूती का कोर्स कराने से इतने तक अनुभूती होती है, बहुत अच्छा है स्वर्ग है, यही यथार्त ग्यान है, नौलेज है इतना सेवा का रिजल्ट अच्छा है अभी अनुभूती स्वरूब बन अनुभव कराओ अनुभव करने वाले अर्थात बाप से डारेक्ट सम्मंद रखने वाले ऐसे अनुभवी परवाने तैयार करो सहयोगी बनाए हैं उसकी मुबारक है और बनाओ यह स्थान है यहां से ही प्राप्ती हो सकती है इतने तक भी मानते हैं लेकिन बाप के साथ चरा सा कनेक्शन तो जोड़ो जो शमा के पीछे ही भागते रहे तो इस वर्ष विशेस बाप दादा सेवा में अनुभूती कराने का कोर्ष कराने चाते हैं इससे ही साक्षातकार भी होगे और साक्षात बाप प्रत्यक्ष होगे। सुना क्या करना है? प्लैन मिला? अभी इस वर्ष की रिजल्ट देखेंगे। अच्छा, चारों ओर के अती प्यारे बाब दादा के दिल, तख्त, नशीन, सुरेष्ट आत्माओं को, सदा हद के स्वभाव, संसकार, परिवर्तन करने वाले, बेहद की परिवर्तक आत्माओं को, सदा एक सेकेंड, एक संकल भी व्यर्थन गवाने वाले, जमा करने वाले त पुरसार्थी बच्चों को सदार रहम दिल बन दाता बन हर आत्मा को चाहे ब्रामण आत्मा चाहे प्यासी आत्माओं को कुछ न कुछ अंचली देने वाले सकाश देने वाले ऐसे बड़ी दिल रखने वाले बच्चों को बाब दादा का बहुत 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 याद प्यार और नमस्ते वर्दान उमंग उत्सा से विश्व कल्यार की जिम्मिवारी निभाने वाले आलस सिवा अलबेले पंसे मुक्त भव। उमंग उत्सा से विश्व कल्यार की जिम्मिवारी निभाने वाले आलस सिवा अलबेले पंसे मुक्त भव। चाहे नए हो या पुराने हो ब्राम्मण बनना माना विश्व कल्यार की जिम्मिवारी लेना। जब कोई भी जिम्मिवारी होती है तो तीवर गती से पूरी करते हैं, जिम्मिवारी नहीं होती है तो अलबेले रहते हैं, जिम्मिवारी आलस से और अलबेला पन समाप्त कर देती हैं, उमंग उत्सा वाले अथक होते हैं, वे अपने चहरे और चलन द्वारा औरों का भी उम स्लोगन समय प्रमाड शक्तियों को यूज करना माना क्यानी और योगी तू आत्मा बनना अच्छा ओम शांती ओम शांती ओम शांती